हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं इंग्लिश के worksheet 7 के बारे में। टेक्स्ट बुक बेस्ड क्वेश्चन है, यानी आपका लेसन जो है द बेगर, उससे कुछ क्वेश्चन संबंधित क्वेश्चन है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया, जहां से आप गणित और विज्ञान के कार्यपत्रक भी अच्छे से देख सकते हैं, यानी दोनों कार्यपत्रक वहां पे करवाए हुए हैं, तो आप उनको लिंक के माध्यम से देख सकते हैं। शुरुआत करते हैं। Why does Lushkoff agree to chop wood for Sergei, यानी जो लुस्कोफ था वो क्यों सहमत हो गया था, यानी लकड़ियों को काटने के लिए क्यों सहमत हो गया, क्या कारण था? तो लुस्कोफ एग्रीड, लुस्कोफ सहमत हुआ बिकॉज क्योंकि he had been trapped by his own words, वो अपने ही शब्दों के जाल में क्या हो गया था, फंस गया था, ट्रैप हो गया था own words. He had said that he would not refuse to chop wood. अब यानी वह कहता है अब वो क्या है, रिफ्यूज नहीं होगा, यानी उनको लकड़ियों को काटने में, क्योंकि वो अपने ही बात के अंदर क्या हो गया था, बातों के अंदर ट्रैप हो गया था, फंस चुका था। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है how did Lushkoff become a beggar. Lushkoff है वो बेगर क्यों बनना चाह रहा, यानी कैसे बना, कारण क्या था? तो Lushkoff become a beggar by choice, यानी अपनी चॉइस के कारण बना, एंड नॉट बाय सर्कमस्टांसेस, यानी किसी परिस्थितियों के वंश नहीं बना, उसको ही खुद की इच्छा जगी कि यानी मेरे क्या बनना है, यानी एक बेगर बनना है, तो वो बेगर यानी भिखारी बन गया। नेक्स्ट है was Lushkoff saved by Olga, explain, यानी उसने, ओल्गा ने उसको कैसे बचाया, यानी क्या कारण था बचाने का, क्यों बचाया, तो उसको अपने शब्दों में लिखना है। Owing to her words and noble deeds deeds a change to look palace, owing to her words and noble deeds a change took place in his heart, यानी उसके शब्दों तथा जो अच्छे कार्य उसके हृदय में था वो क्या हो गया, उसका हृदय परिवर्तन हो गया, यानी चेंज हो गया। उसके जो कुछ शब्द कहे हुए थे उससे क्या हुआ, उसका हार्ट चेंज हो गया। He stop drinking at the sight of her, और उसने ये देखकर, उसने जो ये चीज़ें देखी तो उसके बाद में उसने शराब पीना क्या कर दिया, छोड़ दिया। Stop drinking at the sight of her, छोड़ दिया। So he change his life, और इस प्रकार उसका जीवन क्या हो गया, बदल गया। यानी उस ओल्गा के कारण उसने जो उसे कहा उसके कारण उसका जीवन क्या हो गया, परिवर्तित हो गया। फिर है how can you abolish begging in your own locality describe. आपको क्या करना है, उस इस प्रकार के यानी जो भिखारी होती है उनकी सहायता या भीख मांगने का जो कारण है यानी उन्मूलन है, उसको अपने शब्दों में क्या करना है, वर्णन करना है। कैसे?
जैसे beggars and begging are a curse, यानी बेगर्स एंड बेगिंग यानी भिखारी और भिक्षा क्या है, एक साप है। A plan should be made to the help beggars and thus the abolish begging, यानी जो भिखारियों की सहायता के लिए यानी उसे क्या दी जाती है, जो भिक्षावृत्ति जाती है, यानी भिक्षा उन्मूलन के लिए एक योजना बनानी चाहिए, अपने को एक क्या बनाना चाहिए, एक प्लान बनाना चाहिए उनके लिए। Government and corporate people should provide jobs to the beggars, और जो सरकार है या जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं, कॉरपोरेट्स हैं, उनको भिखारियों को काम देना चाहिए ताकि वो भीख नहीं मांगे, यानी उनको अच्छा काम मिल जाएगा। A strict law should be enacted to be ban begging, और भिक्षा के प्रति यानी एक क्या बनना चाहिए, एक सख्त कानून बनाना चाहिए। Offenders should be sent to in reformation centres and not to prisons, और जो उल्लंघन करता है यानी इस तरीके का उल्लंघन करता है को सुधार केंद्र भेजना चाहिए, न कि जेल में, यानी रिफॉर्मेशन, रिफॉर्मेशन एक सुधार केंद्र में भेज दिया जाए, न कि उनको एक जेल में डाला जाए। Motivation should be given to the beggars, in this manner we can help beggars, यानी भिखारियों को क्या करना चाहिए, अभिप्रेरित किया जाना चाहिए। इस प्रकार हम भिखारियों की सहायता कर सकते हैं। वी कैन हेल्प बेगर्स, इस प्रकार हम यानी भिखारियों को क्या कर सकते हैं, सहायता पहुंचा सकते हैं, साथ में भीख भी नहीं मांगेंगे और कानून का उल्लंघन भी नहीं करेंगे, उसको अच्छा जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स हैं, जो कंपनी है, उनमें अच्छा काम भी मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.